दोस्तों स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में दोस्तों ये जो ब्रह्मांड है ना ये असल में किसी पहली से कम नहीं है हम इनसान चाहे जितने भी अथक प्रयास क्यों न कर ले आखिर मैं ब्रह्मांड के छिपे रहस्यों को सुलजाना हमारे लिए एक असंभव सा कारे बन ही जाता है मंगल के बारे में आप लोग पहले से काफी कुछ जानते है और जालतर वैग्यानिकों को ये भी लगता है कि पृत्वी के बाद मंगल ही हमारा दूसरा घर बनने वाला है ऐसे में इसके विशे में जानने के लिए हमेशा से लोगों के अंदर काफी जादा उत्सकता रही है परंतो मित्रों सबसे पहले अजीब बात ये है कि जिस मंगल ग्रह को हम सबसे जादा जानने की कोशिश कर रही है असल में वो हमारे लिए और भी जादा अंजान बनता जा रहा है मेरे कहने का मतलब ये है कि जिस मंगल ग्रह को हम हमारे दूसरे ग्रह के रूप में देख रही है असल में वो हमारे लिए ब्रहमांड में मौझूद किसी दूसरे ग्रह के समान ही रहसिमाई बन चुका है हाली में वेग्यानिकों को मंगल ग्रह के विशे में कुछ इस तरह की अजीब चीजों के बारे में पता चला जो किसी भी नॉर्मल इंसान को चौका सकती हैं तो चलिए देरी ना करते हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मंगल ग्रह से जुड़े इस रहसे का परदा फ़ाश करते हैं दोस्तो वेग्यानिकों को हाल ही में मंगल ग्रह की सतय पर एक बहुती अजीब चीज देखने को मिली है दरसल बात ये है कि मंगल ग्रह की सतय पर कुछ प्राचीन दरार देखने को मिले है आकार में ये किसी पॉलिगोन के जैसे ही है परन्तु इन दरारों में कुछ तो खास बात जरूर है क्योंकि इनके अंदर एक अनोखा पैटर्न देखने को मिला है कुछ वैग्यानिक इस अनोखे पैटर्न को एलियन्स से जोड़ कर देख रही है और कह रही है कि यहां किसी जमाने में एलियन्स रहा करते थे दोस्तों एक रिपोर्ट से पता चला है कि जमीन के उपर मौजूद ये दरार लग भग तीन अरव वर्ष पुरानी हो सकती है इसके लावा अधिक जानकारी के लिए आप लोगों को बता दूँ कि ये दरार ग्रह की सतय में होने वाले लंबे वप्रतिकूल एन्वाइरमेंट में होने वाले टेंपरेचर के बदलाव से बनी है खेर जमीन की ये दरार ग्रह की सतय पर मौजूद कीचड से ही बनी हुई है जो कि शायद यहां काफी लंबे समय से बन कर सूख चुका है 2021 में पहली बार वैग्यानिकों के पास इन दरारों की तस्वीर आई थी तब से ही इनके उपर काम चालू है वैसे एक खास बात यह है कि ये सारे के सारे पॉलिगॉन आकार की दरारे माउंट शाप के उपर देखे गए हैं जो कि गेल क्रेटर के पास मौजूद है बताता चलूं कि ये जगह मंगल ग्रह की सतय से लगबग 4.8 किलोमीटर की उंचाई पर स्थित है वैसे कुछ रिपोर्ट्स के अनुसार ये पॉलिगॉन आकरिती की दरारे लगबग 3.6 से 3.8 अरब बर्ष पुराने हो सकते हैं वैसे इसके बारे में और भी ज़्यादा प्रियूग चल रहे है दोस्तों ये एक शौकिंग बात है कि खोज के शुरुआती दिनों में ये दरारे वैग्यानिकों को सिर्फ कीचड से बनी हुई आम आकरितियों के रूप में दिखाई पड़े थे परन्तु मंगल ग्रह के उपर जैसे जैसे खोज होने लगी उसके बाद ये पता चला कि एक जमाने में मंगल पानी से भरा हुआ एक गीला ग्रह हुआ करता था जहां पानी और धूल आपस में मिलकर कीचड बनाया करते थे हलाकि कुछ वेग्यानिकों का ये कहना है कि मंगल ग्रह के उपर होने वाले लगातार वेट ड्राइ साइकल के कारण भी सतय पर इस तरह की दरारें बने हुई है आप लोगों को बता दू कि मंगल ग्रह के ये weight dry cycles प्रित्वी पर होने वले रित्वों के बदलाव के जैसे ही है वैसे यहाँ पर एक चौंका देने वाली बात ये है कि मंगल ग्रह के उपर होने वाले weight dry cycle के बारे में पहले से पता नहीं था इसके अलावा एक खास बात ये है कि मंगल ग्रह के उपर हो रहे इन बदलावों को वैग्यानिक बड़ी उत्सुकता के साथ विशलेशित कर रहे है जो कि आने वाले समय में मार्स से जुड़ी कई सारे रहस्तियों को सामने लेकर आएगा इसके अलावा एक बात ये भी है कि मंगल ग्रह के उपर दिखाई देने वाली ये दरारे एलियन्स के मौझूदगी की सबसे पहला पुखता सबूत है वैसे खास बात ये है कि सत्य के उपर आने वाली ये दरारे मंगल के उपर मौलिकुलर एवुलिशन के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी को एकठा करने में मदद करेगा अगर हमने मंगल के Molecular Evolution को जान लिया वहाँ पर जीवन की उत्पत्ती के बारे में हम पता लगा सकते हैं इसके बारे में National Center for Scientific Research यानिकी CNRS ने पता लगाया था दोस्तो हमने पहले ही बहुत बात कर ली है लेकिन आईए अब जानते हैं कि क्या मंगल ग्रह पर जीवन की मौजुदगी हो सकती है दोस्तो मार्स की सत्य के उपर ये जो दरारे हैं या आम तोर पर बालू के उपर बना हुआ है जो कि वैगैनिकों के अनुसार पुराने समय के जील के उपर मौजुद है एक दिल्चस्प बात ये भी है कि इन जीलों में सलफेट की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है पानी सूख जाने के बाद जील में सलफेट के पार्टिकल्स काफी ज़्यादा नजर आती है खेर कुछ वैग्यानिक ये कहते हैं कि जील के सूक जाने के बाद सतय में दरारें दिखना शुरू हो गई थी वैसे दोस्तों यहाँ पर एक दिल्चस्प बात ये भी है कि 2017 में इस तरह की चीजों को सबसे पहले खो जा गया था उस समय इस तरह की दरार टी शेप की आकरिती में हुआ करते थे परन्तु आज के समय में इन दरारों का आकार काफी ज़्यादा बदल चुका है एक बात ये भी है कि इन दरारों की तस्वीर आज वैग्यानिक और भी ज़्यादा बहतर ढंक से देख पा रही है हलकि मंगल के उपर इन दरारों की संख्या पहले से काफी ज़्यादा बढ़ चुकी है और इनके बारे में भी आज पता लगाना बाकी है अभी की रिपोर्ट्स के अनुसार मंगल के उपर जितनी भी दरारे मौजूद हैं वो सभी दरारे काफी ज़्यादा सूख चुकी है कहने का मतलब यह है कि यह सभी दरारे समय के साथ कई बार भीग कर सूख चुकी है जिसके कारण इनके उपर काफी ज़्यादा मात्रा में सल्फेट को देखा जा सकता है वैसे इसका मतलब ये भी है कि मंगल ग्रह की सतह पर पानी का लेवल कई बार उपर नीचे हुआ होगा मंगल की सतह पर पानी के लेवल का उपर नीचे होना ही इन दरारों के पॉलिगोन आकार के होने का रहसे है हलाकि समय के चलते आकरिती में काफी ज़्यादा बदलावाई हैं और इनकी आकरिती में काफी ज़्यादा जटिल आकरितियों को भी देखा जा सकता है वैसे सबसे खास बात यह है कि प्रित्वी पर भी एक समय इस तरह की दरारों को देखा गया था क्योंकि इनी दरारों के जर्ये ही धर्ती पर सबसे पहले और्गेनिक कणों का दोर शुरू हुआ था मंगल ग्रह पर सफलता पुर्वक उतरने वाला सबसे पहला अंतरक्षियान नासा का वाइकिंग वन था और इसी के साथ एक रहस से बना हुआ है जो अभी भी अनसुल जा है मंगल ग्रह पर जीवन के सबूत क्या है वाइकिंग मंगल ग्रह पर जीवन की खोज करने वाला पहला और अब तक का एक मात्र प्रयास था और इसके कंक्लिजन पर आज भी बहस चल रही है वाइकिंग ने मिथाइल क्लोराइड और डाइक्लोरो मिथेन जैसे कार्बोनिक अणों का पता लगाया था दोस्तों जैसा कि हमने आपको पहले बताया कि प्रित्वी पर जहां कहीं भी तरल पानी है वहाँ पर जीवन संभव है और ये भी संभावना है कि मंगल पर भी कभी महासागर हुआ करते थे कई लोगों को आश्चरे होता है कि क्या मंगल पर कभी जीवन विक्सित हुआ था और यदि हाँ तो क्या ये आज भी वहाँ पर विद्दिमान हो सकता है इन सवालों के जवावों से इस बात पर प्रकाश डालने में मदद मिल सकती है कि शेश ब्रहमांड में जीवन कितना सामाने हो सकता है या नहीं दोस्तों आईए अब बात करते हैं कि क्या प्रित्वी पर जीवन मंगल ग्रह से है अंटाक्टिका में खोज गए उलका पिंड जो की मंगल ग्रह से आये थे वो ब्रहमांडिय प्रभावों द्वारा लाल ग्रह से नश्ट हो गए उनकी सरचनाएं प्रित्वी पर सुक्षम जीवों द्वारा बनाईगी सरचनाउं से मिलती जुलती है ये निसकर्ष इस संभावना को बढ़ाती है कि प्रित्वी पर जीवन वास्तों में बहुत पहले मंगल ग्रह पर उत्पन हुआ था जो की उलका पिंडों से यहां पर आया था वैसे दोस्तों मंगल ग्रह पर जीवन था या नहीं इसका जवाब पाने के लिए लोगों को वास्तों में वहाँ पर जाकर पता लगाना होगा मनुश्य कभी मंगल ग्रह पर जाएगा या नहीं इसका रहे से काफी हद तक इस बात पर निर्भर हो सकता है कि क्या लोगों को वहाँ पर जाने के लिए राजी किया जा सकता है या नहीं एक बात ये भी है कि इस से पहले रोवर मंगल ग्रै की सतह पर औरगनिक कणों को ढूड कर निकालने में सक्षम हुए है हलकि मंगल से आए कुछ एस्टेनोइड के अंदर भी कई तरह की जटिल औरगनिक कणों को पाया गया है जो कि शायद मंगल पर एलियन्स की मौजूदगी को साबित करता है वैसे हाली में खोजे गए वेट ड्राइ साइकल के जरिये हम ना सिर्फ मंगल पर मिलने वाले औरगनिक कणों के बारे में पता लगा सकती है परन्तु इसकी उत्पत्ती के बारे में भी हम काफी कुछ जानकारियां जुटा सकते है वैसे मित्रो आपको इस वीडियो को देखकर क्या लगता है कि क्या सच में मंगल ग्रह पर जीवन संभव हो सकता है और क्या मंगल पर इलियन्स हो सकते हैं हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए ताकि वे भी इसके बारे में जान सकें साथि हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई टेक केर